आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास इलेवेंथ का जो चैप्टर फ़र्स्ट हम लोगों ने पढ़ा था सेट्स, उसका point types of set. So उसमें number first null sets. So वो सेट जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होता है, यानी वो खाली होते हैं, उन सेट को बोलते हैं नल सेट। इनको हम लोग एम्प्टी सेट भी बोलते हैं, क्योंकि ये खाली है तो इनको एम्प्टी सेट बोलते हैं। और उन्हें रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग सिंपल जो कर्ली ब्रैकेट है या तो ऐसे लिख सकते हैं या फिर ज़्यादातर यूज़ होता है फ़ाई। ये जो सिंबल होता है इसे हम लोग कहते हैं फ़ाई। तो नल सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए हम इस सिंबल का यूज़ करते हैं। दूसरा सिंगलटन सेट। तो सिंगलटन सेट क्या होते हैं? जिनके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट होता है, they contains only one element. जैसे कि एग्जांपल के तौर पे कोई सेट है जिसमें सिर्फ नंबर टू है, किसी में ओनली फाइव है, या फिर किसी को अगर हम लोग सेट बिल्डर फॉर्म में लिखें तो सेट बिल्डर फॉर्म में लिखें तो x is greater than three and less than five, तो यानी कि नंबर फोर, यानी कि ले दे के एक ही नंबर आ रहा है इसके अंदर, चाहे हम उसे सेट बिल्डर में लिखें या रोस्टर। तो हर वो सेट जिसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सिंगलटन सेट। अब तीसरी बात करेंगे इक्वल सेट्स की। तो इक्वल सेट्स में मान लीजिए कोई दो सेट हैं ए और बी, और ए के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे एलिमेंट्स बी में हैं और बी में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे एलिमेंट्स ए में हैं, तो ए और बी दोनों कहलाएंगे इक्वल सेट। एग्जाम्पल के तौर पे ए कोई भी एक सेट है जिसमें वन, टू और थ्री नंबर है और बी कोई एक सेट है जिसमें टू, वन और थ्री नंबर है। सो देखा जाए तो दोनों के अंदर जो एलिमेंट्स हैं वो सेम हैं, इसलिए ये दोनों सेट क्या कहलाएंगे, इक्वल सेट। अब फोर्थ टाइप सबसेट्स। ये सबसे इम्पॉर्टेंट टाइप है सेट का। सबसेट्स क्या होते हैं? मान लीजिए कोई भी एक सेट बी है जिसके सारे एलिमेंट्स सेट ए के अंदर हैं, तो बी सेट ए का कहलाएगा सबसेट, यानी B is known as subset of A. और अगर हमें नंबर ऑफ सबसेट्स पता करने होते हैं तो हम लोग एक फॉर्मूला यूज़ करते हैं two to the power n, जहाँ पे एन उस सेट के अंदर प्रेजेंट एलिमेंट्स के नंबर हैं, यानी कि कितने एलिमेंट्स उसके अंदर हैं वो होता है एन, और टू की पावर एन लगा के हम लोग फाइंड करते हैं नंबर ऑफ सबसेट्स। हम लोग सबसेट्स को डिनोट करते हैं कुछ इस टाइप के साइन से, जो कि थोड़ा सा फ्लैटन सी आप इसको कह सकते हो, और इसको पढ़ते हैं सबसेट ऑफ। एग्जाम्पल के तौर पे ए कोई भी एक सेट है जिसमें ए ई आई ओ यू है एलिमेंट्स, और बी कोई एक सेट है जिसमें आई और ओ एलिमेंट्स हैं, तो आई और ओ जो बी के एलिमेंट्स हैं वो एलिमेंट्स ए के अंदर भी हैं आई और ओ, यानी कि बी जो है वो कहलाएगा सबसेट ऑफ ए, या फिर आप इसे पढ़ सकते हो A is super set of B.
तो ये कहलाते हैं सबसेट्स। अब बात करेंगे पावर सेट की। तो पावर सेट कुछ ज़्यादा नहीं होता, सेट ऑफ ऑल सबसेट्स, यानी सभी सबसेट्स को मिला के अगर हम लोग एक कलेक्शन बनाएं, एक सेट बनाएं, तो उसे हम लोग कहेंगे पावर सेट। जैसे कि इसको रिप्रेजेंट करेंगे पी से, तो मान लीजिए पी ए कोई पावर सेट है और उसके अंदर सबसेट्स आ रहे हैं। पहला सबसेट है ये फाइव वाला, दूसरा सबसेट है जिसमें ए और बी एलिमेंट है, तीसरा सबसेट है जिसमें टू एलिमेंट है। तो इन सभी सबसेट्स को मिला के जो सेट बना उसे हमने क्या कहा, पावर सेट। अब बात करेंगे यूनिवर्सल सेट की। तो यूनिवर्सल सेट, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है यूनिवर्सल, तो वो सेट जिसमें बाकी के सेट के सारे एलिमेंट्स होंगे वो सेट कहलाएगा यूनिवर्सल सेट। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो ए कोई एक सेट है जिसमें one two three four five ये फाइव नंबर्स हैं और बी के अंदर six seven eight nine ten ये वाले फाइव नंबर्स हैं। तो यूनिवर्सल सेट क्या होगा, जिसके अंदर ए के सारे एलिमेंट्स यानी कि one two three four five और बी के सारे एलिमेंट्स यानी six seven eight nine ten ये सारे एलिमेंट्स होंगे। और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इन दोनों सेट के एलिमेंट हो, इसके अंदर कुछ और एलिमेंट्स भी हो सकते हैं जो इन दोनों सेट में ना हो, लेकिन फिर भी वो क्या कहलाएगा, यूनिवर्सल सेट। यूनिवर्सल सेट को हम लोग ज़्यादातर कैपिटल you से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ पे चूँकि ए और बी के एलिमेंट्स you के अंदर हैं, इसलिए ए यू का सबसेट है और बी भी यू का सबसेट है। सो, आज हमने देखे टाइप ऑफ सेट्स, और ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि हम लोग जनरली हमें पता हो कि कितने टाइप के सेट होते हैं। अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे ऑपरेशंस ऑन सेट, जिसके अंदर हम लोग एक सेट और दूसरे सेट के बीच में कुछ ऑपरेशंस करेंगे और ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। सो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन को दबाइएगा। Thank you so much.